देश की अदालतों में आम आदमी की आचिकाय दबी बड़ी रहती हैं। अदालतों में आम लोगों के करोडो केस पेंडिंग हैं। तारीख पर तारीख के विवस्था में एक केस को लड़ते लड़ते, कई पीरियां खत्ब हो जाती हैं। तो दूसरी और कई ऐसे मामले हैं दब अदालते आधी रात में भी खोल दी जाती हैं। नमस्कार, दब पैंफरे देख रहे हैं आप मैं हूँ आपके साथ विनीता। दिली के निर्भया गैंगरेप मामले से आप सभी पर इचीत हैं कि कैसे 16 दिसंबर 2012 को चलती बस में 23 साल की लड़की के साथ गैंगरेप हुआ था। करीब 15 दिन तक चले इलाज के बाद निर्भया ने दम तोग दिया था। 13 सितंबर 2013 को फास्ट्रा कोट ने सभी बलादकारियों को मौत की सजा सुनाई। महीं मार्च 2014 में दिली हाई कोट ने सजा बरकरा रखी। 2017 में 5 मई को सुप्रीम कोट ने भी फासी की सजा बरकरा रखी। इसके बाद समिशा यचिकाओं और माफिया यचिकाओं का दौर चला। कुल में लाकर सुनवाई खीचती रही, खीचती रही। मार्च 2020 में जाकर इन बलादकारियों के लिए सुप्रीम कोट को रात में सुनवाई करने पड़ी। उनकी फासी के समय, यानि सुबर साड़े पांच बजे से कुछी घंटों पहली तक एक आरोपित ने अपनी फासी ढोकने के लिए याचिका लगा दी और सुप्रीम कोट को आधी रात को स्पेशल हेरिंग करने पड़ी। तीन जजों को रात को बैठ कर 45 मिनट तक सुनवाई करने पड़ी। हाला कि सुनवाई में याचिका रद की गई और बलातकारियों की फासी का मार्ग प्रशस्त हुआ। सोचिए आठ सालों तक निर्भया के परिवार को किस पीड़ा और किस चुनोती से गुजरना पड़ा होगा। दोश कब का साबित हो गया था लेकिन अलग-अलग कानूनी डाव पेज का इस्तिमाल करके इसे लटकाया जाता रहा। निर्भया जब तक जिंदा रही तब तक सासों के लिए लड़ती रही और मरने के बाद आरोपियों की सजा के लिए परिवार को लड़ता देखती रही। लेकिन हमारे देश के कानून की विड़मरा देखिए कि इसी देश में जहां एक बेटी को इनसाफ दिलाने के लिए देश के बड़े वकीलों की लौबी नहीं थी वहीं एक आतंकी की फासी रुखवाने के लिए आधी रात को देश की सर्वच अदालत खुल जाती है। पूरा देश टीवी के पास तक-टकी लगाए बैठा रहता है। कोट के बाहर मीडिया का जबाओडा लग जाता है। ब्रेकिंग न्यूस की पट्टी चलने की प्रतियोगीताई शुरू हो जाती है। जेहा, 1993 के बंबई बंधमाको क्या रूपी याकोब मेमन की फासी रुकवाने के लिए रशान भूशन सरीखे वकीलों ने आधी रात में सुप्रीम कोट खुलवा दी थी। उसकी फासी रोकने वाली याचिपाव को खारिश किया गया, तदकाली मुखिन आयदीश एचल दत्तु से लेकर जजज दीपक मिश्रा के घरों तक के दर्वाजे इसके लिए खटखटाए गया। उससे पहले सुप्रीम कोट कभी नहीं खुली थी। सोची 2007 में ही उसका दोश सिद्ध हो गया था लेकिन फासी होते होते आट साल लग गया। 30 जुलाई 2015 को उसे नाखपूर में फासी पर लटकाया। बतलब कुछ लोगों के लिए तारीख पर तारीख वर्दान साबित हो जाती है। के लिए सिर्फ कोट ही नहीं बलके उस समय की UPA सरकार भी जिम्यदार थी। देश में बलतकार की घटनाओं को रोखने के लिए बलतकार संबंदित का गठोर कानून फ्रेमवर्क को लागू करने में कॉंग्रेस पार्टी का रवया ढोल था। दिर्भाया कान्ट के बाद भी कॉंग्रेस पार्टी महिला सुनक्षा के प्रती कितने बेपरवाद थी ये इस बात का सबूत है। दरसल कॉंग्रेस की अगवाई वाली UPA2 सरकार ने रिटार्ट सीजाई जेस वर्मा की अगवाई में तीन सदस्य टीम का गठन किया था। जिसमें जाज और कानूनी फ्रेमवर्क में बदलाओ के सुझाओ दिये गयें जिसे देश में बलतकार की बड़ती घटनाओं को कम करने में मदद मिल सके। समीती की तरफ से 23 जनवरी 2013 को रिपोर्ट सम्मिट की गए थी। इंटन एक्स्प्रेस के साथ एक इंटर्व्यू में नयमूर्ती वर्मा ने ये खुलासा किया था कि एक कॉंग्रेस सदस्य से 5 जनवरी की आधी रात को उनके घर आया था। उन्होंने पार्टी के सुझाओं को व्यक्तिकत रूप से समीती को सौपने पर जोर दिया था। इस घटना के बाद सोलिया गांधी ने जस्टिस वर्मा को फोन किया और व्यक्तिकत रूप से अपनी पार्टी के प्रतिनीधी के दुर्वहार के लिए माफी मांगी ली। मीडिया रिपोर्ट के मताबिक पूरु से जयाई ने ये भी खुलासा किया था कि तदकालीन केंद्री अग्री मंत्री सुशील कुमार शिंडे जिन्होंने समीती को न्युक्त किया था, समीती के साथ एक बाल भी उन्होंने बातचीव तक नहीं की थी। कमीटी के रिपोर्ट को लेकर कॉंग्रिस पार्टी इतनी बेपरवाद थी कि रिपोर्ट को स्विकार करने के लिए ना तो सुशील कुमार शिंडे और ना ही तदकालीन केंद्र ग्री सचिव आरके सिंग मौझूद थे। इतना ही लिजेस वर्मा ने निर्भया गैंगरिप के तदकाल बात सरकारों वरिष्ट अधिकारों के रवईये की भी आलोचना की थी। पूरु सीची आई इस तर्थे से निराश थे ही अधिकारियों की कुछ सिफारिशे मंगरवाज शाम पांच बजे तक आई जबकि रिपोर्ट अगले दिन दों बुधुवार को ग्रीमत राले को स्वापी जानी थी। वहिया है तो उनके न्यूक्तों की समिक्षा के लिए कुछ करने की जरूरत है। समीती ने सरकार को सौपी अपनी 630 पन्यों के रिपोर्ट में अपराधिक कानूनों में संशोधन का सुझाओ दिया ताकि बलतकारियों को अधिक सजा का प्रावधान किया जा सके। लेकिन हब तो तब हो गई जब दिल्ली की मुख्यमंत्री जो खुद एक महिला थी हम बात कर रहे हैं स्वर्ये सी अशीला दिख्षिर की जिन्होंने एक टीवी इंटर्यू में कहा था कि 2012 के निर्भाया गैंगरेब को मीडिया में बहुत बढ़ा चढ़ा कर दिखाया गया आखिर में सवाल ये कि बलतकार जैसे जगन्य को भी साश्र प्रशासन इतने हलके में क्यों लेता है क्यों ऐसे मामलों को सालों लग जाते हैं और इंसाफ की उमीद में पेडिता और उसका पूरा परिवार सरकार और प्रशासन से उमीद लगाए बैठा रहता है निर्भाया गैंगरिप को 11 साल हो गए जब भी ये दिन आता है यकीनन ना सिर्फ दिल्ली बलकि देश के अलग-अलग जगों में रहने वाली बेटिया निर्भाया का जिक्र जरूर करती होंगी आप बने रहे हैं दो पैंपलेट के साथ और भी खबरों के लिए तब तक के लिए नमस्कार